Rajasthan के अलवर में पिछले दिनों गाय ले जा रहे Pehlu Khan नाम के शख्स की कथित गोरक्षकों ने पीट पीट कर हत्या कर दी थी। इस घटना पर देश की संसद तक में चर्चा हुई। देश भर में इस घटना की निंदा की जा रही है, लेकिन बीजेपी के एक विधायक ऐसे भी हैं जिन्हें इस घटना पर जरा भी पछतावा नहीं। राजस्थान बीजेपी के अलवर से विधायक gyandev ahuja ने सोमवार को कहा कि उन्हें Pehlu Khan की मौत का कोई पछतावा नहीं। gyandev ahuja वही शख्स हैं जिन्होंने कहा था कि दिल्ली की मशहूर यूनिवर्सिटी JNU में रोजाना 3000 इस्तेमाल किए गए कंडोम मिलते हैं। राजस्थान विधानसभा के बाहर अलवर के विधायक gyandev ahuja ने पत्रकारों से बातचीत में कहा कि कानून हमें हाथ में नहीं लेना चाहिए था, लेकिन उसकी मौत हुई, उसके लिए हमें कोई अफसोस नहीं और अफसोस करेंगे भी नहीं, क्योंकि जो गौ तस्कर हैं, गौ हत्यारे हैं, ऐसे पापियों का यही हश्र होता रहेगा। उन्होंने विधानसभा में Pehlu Khan की मौत का मुद्दा उठाने वाली कांग्रेस पर निशाना साधते हुए कहा कि बिल्कुल वो गौ तस्कर था। gyandev ahuja ने कहा कि कांग्रेस देश के गद्दारों को पुरस्कार देना चाहती है और देशभक्तों का तिरस्कार करना चाहती है। आहूजा ने कहा कि Pehlu Khan को जब पकड़ा गया था तो उसका बेटा और उसके भाई बैठकर हंस रहे थे। उसे इसलिए पीटा गया क्योंकि वो खेतों के रास्ते भागने की सोच रहा था और वहां पब्लिक थी। उन्होंने कहा कि ये जानबूझकर किया गया हमला नहीं है। बताते चलें कि इस मामले पर राजस्थान विधानसभा में भी जमकर हंगामा हुआ। गृहमंत्री गुलाबचंद कटारिया ने जब Pehlu Khan को स्मगलर कहा तो विपक्षी पार्टियों ने इस पर सवाल उठाए। बीजेपी ने कांग्रेस पर जानबूझकर इस मसले को तूल देने का आरोप लगाया। Bureau report, Red Network.
Red network की ये प्रस्तुति आपको कैसी लगी, इस बारे में आप नीचे कमेंट बॉक्स में अपनी राय ज़रूर दें। इस वीडियो को शेयर करें। आपने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब ज़रूर करें। आपका भरोसा ही हमारी ताकत है।